जय हिंद, नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों FD के जो rate बढ़े हुए हैं, जैसे कि आपको पता है जनवरी 2023 में सारे बैंकों के FD के rate बढ़े हैं, तो आपके लिए कौन सा बैंक सबसे बेस्ट होगा FD के लिए, और सारे बैंकों में हम कंपेयर करेंगे कि सबसे बेस्ट FD कौन सी बैंक की है। तो हम हमने सेलेक्ट किया है जो इंडिया के टॉप मोस्ट जितने बैंकें हैं, like S B I, I C I C bank, H D F C bank, Kotak Mahindra, I D F C. तो हम ये पांचों बैंकों का हम कंपेयर करेंगे और आपको बताएंगे सही आपको सबसे बेस्ट FD का rate कौन से बैंक में है और Senior citizen के लिए सबसे ज़्यादा FD का rate कौन से बैंक में है, क्योंकि आपको पता है कि FD के rate बढ़े हैं। तो आपने अगर पहले से भी कोई FD बना रखी है कम rate पे, क्योंकि आपको पता ही कुछ टाइम पहले FD के rate 4.95% तक जा चुका था, तो आप FD को तुड़वा करके आप रिन्यू भी करा सकते हैं नए rate पे, कि बहुत सारे बैंकों की fd rate आठ आठ परसेंट पर आ चुका है, साढ़े सात आठ परसेंट, Senior citizen का नौ परसेंट का भी rate है। तो चलिए लाइव प्रूफ के साथ हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं अपने सब्सक्राइबर के लिए FD से रिगार्डिंग या Banking Jankari से रिगार्डिंग जितने वीडियोज हैं, जॉब के रिगार्डिंग, जो भी banking से रिलेटेड जॉब होता है तो मैं अपने चैनल पर लेके आता हूं। तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको सबसे पहले वीडियो आपको मिले। तो चलिए लैपटॉप के स्क्रीन में चलते हैं और लाइव प्रूफ के साथ आपको मैं सारे बैंकों का इंटरेस्ट का rate दिखाता हूँ। अपने वीडियो में सारे लाइव के साथ दिखाता हूँ और लाइव प्रूफ उस बैंक के वेबसाइट पे ले जा करके। तो इसमें आप सबसे पहले दिखाता हूँ कि जो sbi के हम वेबसाइट में हैं, तो sbi में जो लास्ट अपडेट है वो मंडे 16 जनवरी 2023 को अपडेट है। तो चलते हैं FD का rate देखते हैं। तो FD का rate यहाँ पे 31 दिसंबर 2022 को sbi का FD का rate रिवाइज हुआ था। तो हम जानेंगे कि Senior citizen और नॉर्मल FD में दोनों में क्या है और कितने की FD का rate है। तो सबसे पहले 7 दिन का आप FD का rate FD बना सकते हैं किसी भी बैंक में, और seven to forty five days के लिए के लिए थ्री परसेंट का है, और Senior citizen में 50 पैसे एक्स्ट्रा मिलता है। तो हर बैंकों में, मोस्टली बैंकों में 50 परसेंट एक्स्ट्रा ही है तो Senior citizen के लिए। तो आप जो भी मैं आपको मेन rate बताऊंगा तो 50% आप काउंट कर, 50 पैसे काउंट कर लीजिएगा, उसमें होगा। जैसे कि 180 डेज के लिए जाते हैं तो 5.25 का rate है sbi में, और Senior citizen में 5.75 है। 211 days to less than 1 year 5.75 का है, और Senior citizen में वही 50 पैसे एक्स्ट्रा। 1 ईयर के लिए आप देखिए, 1 ईयर मैक्सिमम लोग 90% जनता एक साल के लिए ही FD ज़्यादा प्रेफर करते हो, तो एक साल के लिए FD का rate sbi के अंदर है 6.75। आप अगर Senior citizen में जाते हैं तो 7.25 का rate मिल जाता है। इसके बाद 2 साल के लिए भी सेम rate है, और 3 साल के लिए थोड़ा सा rate कम हो जाता है।
पाँच साल के लिए जाते हैं sbi में तो आपको seven six point two five का rate मिलता है और पाँच साल में senior citizen में सेवन पॉइंट टू फाइव का rate है। तो sbi में आप rate देखिए, एक साल के लिए जाते हैं तो सिक्स पॉइंट सेवन फाइव का है और मैक्सिमम rate sbi में Senior citizen के लिए सेवन पॉइंट टू फाइव का rate है। तो दोस्तों ये रहा sbi का। आप चलते हैं दूसरा सबसे बड़ी प्राइवेट सेक्टर बैंक में, icicibank में। तो icicibank का आप देखिए 16 दिसंबर 2022, मतलब ये भी दिसंबर को लेटेस्ट FD का rate रिवाइज हुआ है। तो इसके अंदर हम देखेंगे कि क्या rate है। हम दो करोड़ से नीचे का ही FD का rate देखेंगे इसके अंदर में। ए जनरल है, ए Senior citizen है। तो सात से चौदह दिन के लिए तीन परसेंट और इसमें साढ़े तीन परसेंट, इसमें भी आधा पैसा एक्स्ट्रा है, पचास पैसे। इसमें भी देखिए, इसमें देखिए आप अगर चले एक साल के लिए तो sbi से और icicibank में यहाँ देखिए सिक्स पॉइंट सिक्स जीरो है और six seven point one zero है। और इसमें आप देखिए फिफ्टीन मंथ के लिए जाते हैं तो सेवन परसेंट है और इसमें सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का rate है Senior citizen में। तो Senior citizen में आपको मैक्सिमम जो rate मिल रहा है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का मिल रहा है icicibank के अंदर में। और icicibank में हम देखेंगे तो सबसे मैक्सिमम rate सेवन पॉइंट फाइव ही है, जो कि अट्ठारह में जो अगर आप एक साल के लिए जाते हैं तो सेवन पॉइंट वन जीरो है। उसके बाद six point six, six, seven point one zero, three ninety days के लिए six point six zero, seven point one zero, fifteen month के लिए सेवन परसेंट और सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। तो मैक्सिमम icicibank में सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का rate है FD के लिए, जबकि आई सी, sbi में मैक्सिमम rate सेवन पॉइंट टू फाइव का। तो icicibank में पचास पैसे ज़्यादा है। अब चलते हैं दोस्तों icicibank के बाद एचडीएफसी बैंक में। तो एचडीएफसी बैंक में भी सेम है, सेवन टू फोर्टीन डेज के लिए three percent and three point five percent. यहाँ चलते हैं मन पसंदीदा FD का टेन्योर वन ईयर में सिक्स पॉइंट फाइव और यहाँ सेवन पॉइंट सेवन परसेंट। और एटीन मंथ में चलते हैं तो सेवन और सेवन पॉइंट फाइव, मतलब FD का icicibank और एचडीएफसी बैंक का सिमिलर दोनों का सेम rate है। लेकिन यहाँ पे देखेंगे अगर पाँच साल के लिए जाते हैं तो एचडीएफसी बैंक का Senior citizen में सेवन पॉइंट सेवन फाइव का rate है। एचडीएफसी बैंक और icicibank में कंपेयर करें तो पाँच साल में जा, जाएंगे तो सेवन पॉइंट सेवन फाइव का rate है। बाकी एचडीएफसी और icicibank का rate दोनों का इक्वल ही है। उसके बाद चलते हैं हम आईडीएफसी बैंक, जो कि नया बैंक है, इंटरेस्ट ज़्यादा देती है, तो देखते हैं कि क्या इंटरेस्ट FD का अपडेट हुआ है इनका। तो सेवन पॉइंट फोर, सात से चौदह दिन के लिए थ्री पॉइंट फाइव है और इसमें चार परसेंट का rate है। इसमें हम चलते हैं मन पसंदीदा FD का rate one eighty days six, six point seven five, seven point two five, six point three sixty seven days to एटीन मंथ के लिए seven point two five, seven point seven. यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ आईडीएफसी बैंक में FD का rate बढ़ गया है। एटीन मंथ के लिए आई आईडीएफसी में Senior citizen के लिए आठ परसेंट और नॉर्मल सेवन पॉइंट फाइव तो आईडीएफसी बैंक का बेटर rate है और बैंकों के अलावा। और इसमें देखेंगे तो maximum FD का rate आईडीएफसी बैंक में रहा आठ परसेंट का rate. तो यहाँ आप चौथे बैंक में आपने कंपेयर कर लिया, आठ परसेंट का rate है एटीन मंथ के लिए। तो ये आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का rate ऑफ इंटरेस्ट ये रहा, पाँच साल के लिए आते हैं तो सेवन सात परसेंट, जबकि एचडीएफसी बैंक में पाँच साल के लिए सेवन पॉइंट सेवन फाइव का rate था और icicic bank में सेम rate सेवन पॉइंट फाइव का rate था। तो ये रहा चौथा बैंक का आपका इंटरेस्ट का कंपेयर। उसके बाद आप चलते हैं कोटक महिंद्रा बैंक, जो कि ये भी नई बैंक है लेकिन मार्केट में सही ग्रो कर रहा है और इसके भी कस्टमर बेस आज के डेट में अच्छा कस्टमर बेस है और मार्केट में जो इनका एनपीएस है वो बेटर एनपीएस है, कस्टमर सेटिस्फाइड कस्टमर है। तो उसके बाद अब चलते हैं इनका FD का rate देखते हैं कोटक महिंद्रा का। सेवन सात से चौदह दिन के लिए है इनका टू पॉइंट सेवन फाइव और Senior citizen में थ्री पॉइंट टू फाइव और नाइन्टी वन डेज में four percent, four point five zero, one eighty days में five point seven five and six point two five. अब चलते हैं मन पसंदीदा FD का टेन्योर एक साल के लिए six point seven five, seven point two five, three ninety से सेवन परसेंट, सेवन। तो मतलब Kotak Mahindra bank, ICICI bank, HDFC bank तीनों का rate इक्वल ही, ही है इसमें तीनों में, जबकि आईडीएफसी बैंक का थोड़ा सा rate आठ परसेंट है एक जगह, बाकी सारे बैंकों का rate एक समान ही है, जबकि sbi का rate कम है। तो दोस्तों अगर आपको एक चीज और मैं बताऊं, अगर आपने देखा होगा वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया है कि FD अगर आप पहले आप देखें आज से छह महीने पहले तो four point nine five percent का rate चला गया था, तो आप चाहे तो उस FD को ब्रेक करा के नए rate पे आप बुक कर सकते हैं और इसके अंदर ज़्यादा एक परसेंट जो आपने इंटरेस्ट अर्न किया होगा उस पर एक परसेंट का आपको पेनाल्टी लगता है और नए FD का rate आप बुक कर सकते हैं क्योंकि ये maximum FD का rate आ चुका है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव था, तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you very much.